ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती हैं Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain.
Program Roshan Rahain के साथ मैं हूँ प्रोग्राम की मेज़बान Meena Pervez और आज हमारे साथ जो दो मेहमान हैं इनका ताल्लुक़ खिदमत के शोबों से है। एक पासबानी खिदमत कर रहे हैं और दूसरे समाजी कारकुन हैं। आ, मेरे साथ जो बैठे हैं ये हैं Pastor Asif अज़ीज़ और Robert Iqbal. हम शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने वक्त निकाला और हमारे साथ हुए हैं प्रोग्राम Roshan Rahain में, और आपका भी शुक्रिया कि आप इस वक्त देख रहे हैं अपना प्रोग्राम Roshan Rahain। तो हम आप दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। Pastor Asif अज़ीज़, आपने खिदमत के शोबे को चुना है, तो क्या कह सकते हैं कि बचपन से शौक़ था?
मसीह में सबसे पहले मेरा सलाम हो। कोई भी खिदमत वो है जो खुदा देता है। कोई भी अगर चुने तो उसमें इंसान परफेक्ट नहीं बैठ सकता। जो खुदा की तरफ से जो मिलता है थोड़ा, उसमें इंसान परफेक्ट बैठता है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जो खुदा की मर्ज़ी से होता है वो सबसे बेस्ट होता है। अगर मैं इस खिदमत में हूँ तो ये सारा कुछ खुदा की तरफ से है। और मैं अगर कहूँ कि मैं शौक़ से करूँ तो शौक़ इंसान का अगर पूरा हो जाए तो वो शौक़ से निकलने की कोशिश करता है। लेकिन खिदमत को शौक़ भी ठीक है समझें, लेकिन सबसे पहले इसको खुदा की मर्ज़ी समझें, एक बोझ समझ के करें, फिर खुदावंद आपको और ज़्यादा ब्लेसिंग करता है। और अगर आप ज़िंदगी में खुदा की मर्ज़ी को जानना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें। अगर आप दुआ करते हैं तो खुदावंद आपको रोया के ज़रिए मिलता है और आपको अपनी मर्ज़ी ज़ाहिर करता है।
बिल्कुल, जवानी में जो खुदा को याद करते हैं और उसकी राह पर चलते हैं वो यकीनन खिदमत को बढ़ाता है और मवाक़े भी देता है। बड़ी अच्छी बात की आसिफ अज़ीज़ ने कि ये शौक़ तो वक्ती होता है, पूरा हो गया शौक़ फिर कुछ और शौक़, लेकिन खिदमत में आगे बढ़ना और उसमें कायम रहना ये बहुत ज़रूरी है। Robert Iqbal हमारे साथ हैं और हम शुक्रगुजार हैं कि आपने वक्त निकाला और आप आए हैं। रॉबर्ट, आपका ताल्लुक भी खिदमत के शोबों से है, तो कह सकते हैं कि आप भी चुने गए और इस खिदमत में आए हैं।
जी, मैं सबसे पहले तो खुदा का शुक्र अदा करता हूँ और मैं Pastor khalidmnaz साहब का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। खुदा उनको अपने जलाल के लिए बैरून मुल्क में भी इस्तेमाल कर रहा है। मैं जो है मुत्तहिदा वेलफेयर सोसाइटी का फाउंडर एंड चेयरमैन हूँ।
ये सन 2001 में इसका हमने आगाज़ किया। हमने जब 2001 में जाते हैं तो काफ़ी सारी जो है ना वो इलाके की हाल, हालत को हम देखते हैं जब, तो बहुत सी मतलब हालत जो है ख़स्ता थी। हमारे दाऊद नगर की, वारसपुरा की, इब्न मरियम कॉलोनी की, बिलाल टाउन की, ये इलाके वो थे जो मतलब बहुत ख़स्ता हालत थे, जिनके जिनमें सीवरेज का बहुत सारा नकास नाकाम था, दूसरा सफाई के हवाले से बहुत मतलब मसाइल थे। ये विज़न मेरे दिल में इसलिए आया कि हमारे इलाके के जो लोग थे वो बहुत पुअर थे
और तालीमी लिहाज से भी।
जी। तो जब मैंने मतलब एक फौतगी हुई हमारे यहाँ उधर इलाके में, तो जब हम सोशल वर्कर हैं तो हमें जाना होता है, मतलब एक दूसरे के दुख दर्द में भी शामिल होना होता है। तो जब मैं गया तो मैंने उनके घर की जब हालत देखी कि वो बेचारे गरीब हैं, हैंड टू माउथ हैं, उनका निज़ाम जो है ज़िंदगी वो बड़ा मुश्किल से था गुज़रना। तो मेरे दिल में ये बोझ आया कि भी क्यों ना हम इनके लिए कुछ करें, इनकी खिदमत करें, इनके लिए कुछ करें ताकि ये किसी के आगे हाथ ना फैला सकें। फिर वहाँ पे हमने जो है ना अपने एक दो चार लोगों को मैंने साथ मिलाया। खुदा का शुक्र है कि जो इलाका के मुअज़्ज़िज़ीन हैं, जो इलाका के लोग हैं, उन्होंने बहुत हमारे साथ कोऑपरेट किया है। तो उस वक़्त से लेके आज तक हम इस खिदमत में जारी हैं, इस हमारे हम पैशन के साथ कर रहे हैं। और उस वक़्त हमने ये जो फौतगी होती है, डेथ होती है, उनका मतलब टोटल सामान जो क्रॉकरी का होता है, जिसमें बर्तन आते हैं, दरियाँ आती हैं, जिसमें मतलब पानी वाली टैंकी आती है और जो अदर्स मतलब चीज़ें इस्तेमाल करने वाली होती हैं, वो सारी हमने जो है वो बनाई ताकि हम लोगों को, जो गरीब लोग हैं, उनको free of any cost provide किया जाए ये सामान। कुछ लोग हैं वो अफोर्ड कर सकते हैं, कुछ लोग नहीं अफोर्ड कर सकते, तो इसलिए हमने ये सोचा कि भी इनके लिए ये किया जाए। इसके अलावा हमने इलाके के तौर पे हमने जो दस गलियाँ हैं दाऊद नगर की, एक नंबर गली से लेकर दस नंबर गली तक हमने जो है उनकी नंबर प्लेट्स लगवाई हैं। अब उसका ये हमें फ़ायदा मिला है कि जो पूरा इलाका है वो दाऊद नगर के नाम से जाना जाता है, पहचाना जाता है। ये खुदा ने हमारे इसे बहुत बड़ा काम लिया है, हम खुदा के मशकूर हैं। इसके अलावा और भी बहुत से मतलब जो खिदमत के काम हैं, जैसा कि 2005 में बालाकोट में ज़लज़ला आया, उसमें हम हमने हमारी टीम ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। इसके बाद गोजरा में इंसिडेंट हुआ, उसमें हमने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। इसके अलावा इलाके के तौर पे मतलब जो माजूर लोग हैं, जो ज़यीफ़ लोग हैं, उनके आईडी कार्ड्स बनाने में उनको मुश्किल पेश आती है, वो जा नहीं सकते, उनके पास मतलब कन्वेंस का प्रॉब्लम होता है।
वो नादरा की हमने गाड़ी अपने उनके जो है घरों में मतलब एक अपने उधर अपने दफ्तर में मंगवाई ताकि लोगों को आसानी हो सके ख़वातीन के लिए, ताकि वो ख़वातीन उधर जाके परेशान ना हो, लाइन में ना लगें या मतलब बच्चों को छोड़ के। इसके अलावा मतलब कोई सीवरेज का प्रॉब्लम होता है, अपनी खिदमत जारी रखी हुई है।
खिदमत करें। रॉबर्ट, आप इनको छोटे छोटे काम कह रहे हैं, लेकिन मैं नहीं समझती कि ये छोटे काम हैं, ये बहुत बड़ी खिदमत है। बाज़ औक़ात हम नहीं महसूस करते कि किसको कहाँ किस चीज़ की ज़रूरत है, और जैसे देख कर कतरा कर चले गए। ज़रूरत है कि लोगों को वहाँ पर मदद की जाए जहाँ वो इंतहाई मुश्किल का शिकार हैं। हालात ऐसे भी हो सकते हैं कि कोई फ़ौतगी है, फिर जैसे अभी Robert Iqbal बता रहे हैं कि ख़वातीन को मसाइल हैं, गुर्बत है, सीवरेज है, इन सब जगहों पर हमें ख़ुद कदम बढ़ाने की ज़रूरत है और किसी का इंतज़ार नहीं करना कि कोई आएगा तो ये करेगा, ख़ुद से इन छोटे छोटे कामों के लिए हाथ बढ़ाना है। पादरी आसिफ, आप भी खिदमत में हैं और बाकायदा पासबानी खिदमत करें, तो आपके एरियाज़ कौन कौन से हैं?
फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैंने खिदमत क्रिश्चियन टाउन से शुरू की, उधर जे डब्ल्यू चर्च में मैं खिदमत करता हूँ, उधर मेरा मैसेज होता है जुमेरात को। और रियन डिवाइन चर्च है, उधर मैं मंगल को मेरा होता है मैसेज। तो क्रिश्चियन टाउन से खिदमत शुरू की, फिर अभी पूरे फैसलाबाद में खिदमत करते हैं हम, डोर टू डोर जाते हैं और खुदा का कलाम परस्तिश के ज़रिए भी खुदा लोगों तक पहुंचाते हैं। और मैं समझता हूँ कि परस्तिश बहुत बड़ी इबादत है। मैं पहले खुदा के कलाम को सुनाया करता था, लेकिन अभी मैं इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ कि मैं परस्तिश ज़्यादा किया करूँ, क्योंकि खुदा मुझे इस तरफ लेके आ रहा है, ये भी खुदा की मर्ज़ी है। तो मैं समझता हूँ कि जो खुदा जो आपको सिखाए वो चीज़ को फॉलो करना चाहिए, ना कि इंसान अपनी मर्ज़ी से जिए। तो हमेशा खुदा को फॉलो करें तो फिर इंसान कभी भी नहीं गिरता।
परस्तिश में हज़रत दाऊद की मिसाल हमारे सामने है कि वो खुदा से बातें करता था, अपने दिल की बात खुदावंद के सामने उंडेलता था और खुदावंद ने उनसे कलाम किया और बहुत सी बरक़ात दी। तो परस्तिश कभी भी इसका स्टाइल या बातें या जो अल्फाज हम खुदावंद के हज़ूर रखना चाहते हैं, ये पुरानी नहीं होती। तो हमें खुदावंद में इबादत में वक्त गुजारना है, उसकी परस्तिश, हम्द व सताइश करनी है। Robert Iqbal, आप भी इसी तरह से आ, लोगों में कलाम की खिदमत करते हैं या सिर्फ़ उनकी माली इमदाद और ज़रूरियात के तहत जो कुछ उनको चाहिए वो फ़राहम करते हैं?
जी, ऐसा कि आपने सही बताया है, बोला है, क्योंकि मेरे वालिद साहब जो हैं वो पास्टर हैं, पास्टर जेम्स खुशी उनका नाम है, तो वो सीनियर पास्टर हैं प्रेस्बिटेरियन चर्च के। तो मतलब मैं उनका बेटा हूँ और मतलब हम उनके नक्शे कदम पे चल रहे हैं, खुदा का कलाम भी लोगों तक पहुँचा रहे हैं और हम खुद भी, मेरे बच्चे जो हैं वो रिलेटेड हैं म्यूज़िक के साथ भी और क्वायर के साथ भी रिलेटेड हैं वो। तो ये है कि हम मतलब खुदा का कलाम जो है, हमारी कोशिश है कि जैसे पास्टर खालिद नाज साहब दुनिया के कोने तो कोने कोने तक पहुंचा रहे हैं, खुदा इनको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है, इसी तरह हम भी कोशिश कर रहे हैं कि इनके नक्शे कदम पर चल सकें।
तो कह सकते हैं कि आपको खिदमत का जो ये तोड़ा मिला है अपने वालिद साहब की तरफ से मिला है।
जी बिल्कुल, आप सही कह सकते हैं। तो खुदा का ये, क्योंकि पाक कलाम में लिखा है कि तरह तरह के इंसान को खिदमत के तोड़े दिए गए हैं, तो ये जो है सोशल वर्कर भी हों, इसके साथ साथ खुदा का कलाम जो है वो भी दो, दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हैं।
बिल्कुल, ये खिदमत यूं ही जारी रहे और खुदावंद और ज़्यादा ज़ोर अता करे।
जी जी थैंक यू.
पादरी आसिफ अज़ीज़, आपसे हम ये जानना चाह रहे हैं कि आप तक ये खिदमत का पैशन, ये खिदमत करने का जुनून कैसे आया?
जुनून इस तरह के जब मैं देखता था कभी मैसेज सुनना पास्टर हजरात का, तो मुझे बड़ा महसूस होना कि मैं क्यों नहीं ये कर सकता। तो पर खुदा ने मुझे सिखाया, मैं दुआ करना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम शुरू कर दिया, दुआ को देना, और ज़्यादा टाइम मैं देता था चर्चिज़ में। तो खुदा ने मुझे सिखाया कि तू भी ये करेगा, और अगर इंसान खुदा से कुछ मांगे तो खुदा ज़रूर देता है। और जब हम मत्ती की इंजील उसके सातवें बाब की सातवीं आयत में पढ़ते हैं, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। जब हम पढ़ते हैं कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, तो आगे फुल स्टॉप है। इसका ये मतलब कि आप कुछ भी खुदा से मांग सकते हैं। आप छोटी चीज़ें ना मांगें, खुदा हमारा बहुत बड़ा है, आप उससे जो कुछ मर्जी मांग सकते हैं। और जब आप मांगते हैं तो इस ईमान से मांगे कि आपको मिल गया है। खुदा के नज़दीक कोई ऐसी बात नहीं है जो नहीं हो सकती। खुदा हर चीज़ को कर सकता है, इसलिए हमें इस ईमान से हर चीज़ मांगनी चाहिए कि खुदा कर सकता है।
हमारा खुदा इतना बड़ा है कि वो हमारे मांगने से पहले ही जानता है कि हम किस किस चीज़ के मोहताज हैं, हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत है। Robert Iqbal, आपके तजर्बे में यकीनन रिसेंटली बहुत सी बातें आई होंगी कि मांगने के हवाले से लोगों ने बहुत कुछ जमा करना शुरू कर दिया।
जैसा कि देखने में आया कि लोगों ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी करना शुरू कर दी है, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत गलत बात है कि आप दूसरों का हक जो है ना वो छीन रहे हैं। जो ज़रूरतमंद है उस तक नहीं पहुँच रहा, खुदा ने तो कहा है कि अगर तेरे पास एक कुर्ता है तो एक उसको दे जिसके पास नहीं है। तो हम क्या कर रहे हैं? हम मतलब उस तालीम के अगेंस्ट जा रहे हैं। हमें चाहिए कि हम अपने जो दूसरे बहन भाई जिनके पास मतलब खुराक नहीं है उन तक पहुंचना चाहिए, पहुंचाना चाहिए। और ये मेरी दुआ है कि खुदा हम सबको ये वसाइल मुहैया करे ताकि हम उन लोगों तक पहुंच सकें। तो मेरा ये मैसेज है उन ज़ख़ीरा अंदोज़ों से कि खुदारा ऐसा ना करें, दूसरों का हक मत छीनें।
बहुत खूबसूरत बातें चल रही हैं प्रोग्राम Roshan Rahain में कि खुदावंद कहता है मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा और फिर दो ताकि तुम्हें भी दिया जाए। बहुत सी खूबसूरत बातें इन दोनों साहिबान के साथ, जिनमें Pastor Asif अज़ीज़ और Robert Iqbal हैं, इनसे चल रही हैं। तो कुछ देर के लिए जाना होगा क्योंकि ब्रेक के बाद वापस आना है। लेते हैं छोटा सा ब्रेक।
रोशन ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती है Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, रोशन राहें।
Welcome back after the break. हमारे साथ हैं Pastor Asif अज़ीज़ और हैं समाजी कारकुन Robert Iqbal. पादरी साहब खिदमत के शोबे से वाबस्ता हैं और Robert Iqbal भी खिदमत कर रहे हैं और इनका खिदमत का शोबा तालीमी है, सेहत के मसाइल से वाबस्ता है और समाजी खिदमत जहाँ ज़रूरत है आगे बढ़ते हैं और खिदमत करते हैं। Pastor Asif अज़ीज़, कितना ज़रूरी है कि हम कलाम की खिदमत के साथ अमली तौर पर भी खिदमत करें?
कलाम की खिदमत के साथ बहुत ज़रूरी है कि हम किसी भी शोबे में हैं। मैं जॉब भी करता हूँ महकमा सेहत में, तो मैं ये नहीं समझता कि अगर हम पास्टर हैं तो फिर ही खिदमत कर सकते हैं खुदा की। हम किसी भी शोबे में हों, किसी भी अदारे में हों, हम खिदमत कर सकते हैं, अपने कामों से ज़ाहिर कर सकते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि दरख्त अपने फलों से और इंसान अपने कामों से पहचाना जाता है। आप किसी भी शोबे में हैं, किसी भी अदारे में हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि बता सकते हैं अपने कामों से कि मैं मसीही, अपने कामों से बताएं और वो खिदमत समझ के करें। ज़रूरी नहीं आप पास्टर बन के, एल्डर बन के, मुबश्शर बन के खिदमत कर सकते हैं। आप खुदा की खिदमत महकमों में रह के कर सकते हैं, आप अदारों में रह के कर सकते हैं। तो मैं यही आजकल जो नौजवान ये समझते हैं कि हम शायद पास्टर बन के खिदमत कर सकते हैं, आप किसी अदारे में भी कर सकते हैं। और जब आप किसी अदारे में खिदमत करते हैं तो आप अपने कामों से बताएं कि हम मसीही हैं, अपने जज्बात से, अपनी खिदमत से बताएं, अपने लहजे से बताएं कि हम मसीही हैं। ये बात बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, जब आप अदारों में या दफ्तरों में कहीं भी कारखानों में काम कर रहे हैं तो आप पर ज़िम्मेदारी दुगनी हो गई है कि आपने अपने किरदार से भी बताना है कि आप किसके पैरव हैं। रॉबर्ट, आपके साथ बहुत से नौजवान हैं जो खिदमत कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, हमारे साथ एक पूरी हमारी एग्जीक्यूटिव बॉडी है, इसके अलावा हमारे मेम्बरान हैं जो मिलकर ये काम को मतलब हम सर अंजाम देते हैं। तो मैंने पहले भी आपको बताया कि खुदा का बहुत शुक्र है कि जो भी हमारे मेंबर हैं वो सारे कोऑपरेटिव हैं। सब हमारे इलाके के जो लोग हैं वो बहुत कोऑपरेटिव हैं, वो हमसे बहुत ताउन करते हैं। तो हम जो है हमें उनसे ये जब वो हमसे ताउन करते हैं, हम हमारा साथ देते हैं, तो हमारा जज्बा और बढ़ जाता है। हम और ज़्यादा जज्बे के साथ जो है अपनी खिदमत को जारी रखते हैं।
ज़बरदस्ती नहीं कहना पड़ता ये करो वो करो।
नहीं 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 ऐसी बात नहीं है। बहुत अच्छे हमारे लोग हैं, बहुत कोऑपरेटिव हैं, तो हमें ज़बरदस्ती नहीं करना पड़ती, लेकिन वो खुद ही मतलब हालात को मद्देनज़र रखते हुए, मतलब खुदा ने हमारे लोगों का दिल ऐसा बनाया, नरम दिल बना दिया है कि कभी किसी की मतलब मुश्किल देखते हैं या किसी की परेशानी देखते हैं, वो समझते हैं उसकी नहीं हमारी अपनी परेशानी है। तो सब लोग जो हैं वो एक ही प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे होके तो उनके लिए जो है जो भी इज्तिमाई तौर पे हम फ़ैसला करते हैं या जो भी खिदमत का मतलब हम ठान लेते हैं कि ये करनी है वो करनी है।
चलिए, इनसे बातें हुई इनकी खिदमत के हवाले से कि क्या क्या बड़े बड़े काम हैं जो ये कर रहे हैं और खुदावंद ने सुपुर्द किए, खुदावंद ने इन्हें चुना कि ये करें। अब इनसे जान लेते हैं कि तालीमी मैदान में क्या क्या किया कि यहाँ तक पहुँचे। जी Pastor Asif अजीज़,
मैंने एफ़ ए किया लसाल स्कूल से, उर्दू स्कूल है लसाल डी ग्राउंड में, उधर से एफ़ ए किया। उसके बाद मैंने होटल मैनेजमेंट का कोर्स किया। और जो मेरे घर वाले चाहते थे कि मैं एक अच्छा यानी होटल मैनेज का होटल मैनेजमेंट में अच्छा एक किरदार अदा करूं, उसमें तरक्की करूं, लेकिन खुदा की मर्ज़ी और थी। फिर जब मैंने होटल मैनेजमेंट की जॉब की, पिज़्ज़ा हट में मैंने पहले जॉब की शुरू की, तो पिज़्ज़ा हट में जब मैंने जॉब की तो मैं महसूस करता था कि बहुत सारे इवेंट्स मैं सेलिब्रेट नहीं कर सकता था टाइमिंग की वजह से, तो उसकी वजह से फिर मैं चर्चेस भी नहीं जा सकता था। तो जॉब इस तरह की है वो पिज़्ज़ा हट की कि उसमें टाइमिंग नहीं आपको मिलती कि कोई भी आप इवेंट्स में, हाँ जी, घर के लिए नहीं मिलता।
घर के लिए टाइम नहीं मिल रहा है।
तो मैंने खुदा से दुआ की कि मुझे इस तरह की जॉब दें ताकि मैं इबादत भी अटेंड करूँ, घर के कामों को भी अटेंड करूँ, लोगों अपने घर वालों को टाइम दूँ। तो खुदा ने मुझे सरकारी जॉब दी। फिर खुदा ने मुझे बताया कि आपने इसके साथ खिदमत भी करनी है, यानी ये सारा कुछ खुदा की तरफ से है। इन
यानी आपने एफ़ए किया, फिर बीए किया।
हम्म, और उसके बाद होटल मैनेजमेंट किया और उसके बाद फिर सरकारी जॉब, ये पिज़्ज़ा हट पे जॉब की, मेट्रो कैश एंड कैरी में की। उसके बाद मैं सरकारी जॉब मिल गई और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ। हर काम खुदा ने स्टेप बाय स्टेप किया और आज सरकारी जॉब के साथ मुझे खुदा ने एक पासबानी खिदमत दी है, जिसकी वजह से मैं बहुत ही ब्लेस हुआ हूँ और खुदा की मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद ने हमेशा मुझ पर अपना हाथ रखा है।
जी रॉबर्ट, आपसे भी जान लेते हैं कि किस तरह से आपने तालीमी मैदान में तरक्की की।
मेरी तालीम जो है वो मैंने मैट्रिक जो है government agro technical high school दो सौ छब्बीस मलखां वाला में मैंने तालीम हासिल की। उसके बाद मैं अपनी तालीम को कंटिन्यू नहीं रख सका क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गई, जिसकी वजह से मतलब आगे अपनी तालीम को जारी ना रख सका। अब खुदा का शुक्र है कि मेरे बच्चे जो हैं वो यूनिवर्सिटी तक जाए अभी तालीम हासिल कर रहे हैं। मेरी बेटी है वो बी एस ऑनर कर रही है, बेटा लास्ट साल में है, फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट है। तो उससे छोटी बेटी उसने टेंथ क्लास के पेपर दिए हैं, छोटा बेटा वो लास्ट साल कैंपस टू में तालीम हासिल कर रहा है। तो मैं खुदा का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि मैं अगर आगे तालीम जारी नहीं रख सका तो खुदा ने मुझे ये तौफीक दिया है कि मैं अपने बच्चों को जो मैं नहीं हासिल कर सका वो खुदा के वसीला से, खुदा के ज़रिया से मेरे बच्चे हासिल कर सकें। तो मैं बहुत खुश हूँ खुदा के सारे इस प्रोग्राम के लिए, इस मंसूबे के लिए जो खुदा ने मेरे लिए रखे हुए हैं।
क्या समझते हैं कि तालीम बहुत ज़रूरी है?
जी, तालीम बहुत ज़रूरी है हमें कामयाब होने के लिए, हमें मतलब आगे बढ़ने के लिए तालीम बहुत ज़रूरी है। और मेरा ख़्याल है कि तालीम के बग़ैर इंसान बिल्कुल कोरा कागज़ है। तो जैसे कोरा कागज़ होता है इस तरह मतलब होता है। तो मैं समझता हूँ कि तालीम जो है वो इंसान को तारीकी से उजाले में लेके आती है। ये इंसान जो उसको अच्छा इंसान बनाती है। तो जब आप अच्छे इंसान बनते हैं, अच्छी सोच होती है, आपके अच्छे ख़यालात होते हैं, तो फिर ही आप अच्छी खिदमत कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मतलब जो एजुकेशन इंसान को सबसे पहले एजुकेशन हासिल करनी चाहिए।
बहुत खूब कहा Robert Iqbal ने कि तालीम ज़रूर हासिल करनी है, क्योंकि इल्म, हिकमत, इनका हसूल सोने चांदी से बेहतर है। और बड़ा अच्छा लगा कि ख़ुद भी तालीम की ज़रूरत को महसूस करते हैं और बच्चों में भी इस जज्बे को परवान चढ़ा रहे हैं कि आप पढ़ें। तालीम, सेहत, समाजी खिदमत, ये सभी जब यकजा होंगे तो माशरे की फ़लाह और बहबूद होगी। Pastor Asif अज़ीज़, आपसे जानते हैं कि नौजवानों को आप क्या कहेंगे कि उन्हें पासबानी खिदमत में आना चाहिए?
ज़रूर आना चाहिए, लेकिन सबसे पहले जो भाई ने बात की है कि तालीम होना बहुत ज़रूरी है। अगर पासबान पढ़ा लिखा होगा, उसके पास तालीम होगी, उसके पास बाइबल का नॉलेज होगा, तो फिर ही वो पासबानी यानी पास्टर की या मुबशराना खिदमत कर सकता है। जब हमारे पास तालीम नहीं तो हम इसी तरह हैं जैसे तारीकी में घूम रहे हैं, और जब हम तारीकी में घूम रहे हैं तो हमें पता नहीं चलेगा कि कहाँ क्या चीज़ पड़ी है। जब हम तालीम हासिल करते हैं तो हमारी ख़ास तौर पे एक रूहानी आंखें भी खुल जाती हैं, हम बाइबल को पढ़ सकते हैं और पासबानी में भी आ सकते हैं। जब हम पढ़े लिखे होंगे तो खुदा हमें और ज़्यादा ब्लेस करेगा।
और इन दिनों तो Pastor Asif अज़ीज़ ऐसा है कि तालीम हासिल करने के लिए सेमिनरीज़ बहुत ज़्यादा मौजूद हैं और सिखाने वाले हैं। फिर आप PMI television के ज़रिए भी सीख सकते हैं। गो आ, हम ये चाहते हैं कि आप कलाम को और ज़्यादा सीखें, दुआ करें और वक्त गुजारें खुदा उनके साथ। तो ज़रूरी है कि इल्म हासिल करें और कलाम खुदा का इल्म तो बहुत खूब है। आप नौजवानों से क्या कहना चाहेंगे Robert Iqbal?
जी, मैं नौजवानों से यही कहना चाहूँगा कि वो अपनी तमाम तर जो मतलब नेगेटिव जो मसरूफ़ियात हैं उनको तर्क करके तो खुदा की तरफ आएँ। और मैं ये चाहता हूँ कि ये जितने भी हमारी यूथ है वो नशे की लानत से दो चार है, तो मैं उनको मैसेज देना चाहूँगा कि तालीम हासिल करें ताकि आपको रोशनी मिल सके, आप समझ सकें कि हमारे लिए अच्छा क्या है, बुरा क्या है। तब आप फैसला कर सकते हैं कि जी हमें मतलब बुरी राह पे नहीं जाना, हमें अच्छी राह में जाना है। मैं उनको यही मैसेज दूंगा कि वो कोशिश करें हमारे हमारा हिस्सा बने, हमारे साथ मिलकर इस जज्बे को आगे लेके जाएं, इसमें काम करें ताकि आपके आपका दिल भी मुतमईन हो मुतमईन हो और खुदा की जो मर्ज़ी है वो भी पूरी हो सके हो सके।
और ज़रूरी नहीं कि आपके साथ ही मिले, जहाँ जहाँ मौजूद हैं खिदमत के, इंसानियत की भलाई के काम करें।
जी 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 बिल्कुल।
तो इसमें आपने जो बताया है कि आप बढ़ सकते हैं, लोगों की मदद कर सकते हैं, माली तौर पर भी और रूहानी तौर पर भी।
तो
वक्त आ गया है कि इन मेहमानों से हम पैगाम लें। जी, क्या कहना चाहेंगे आसिफ अज़ीज़ देखने वालों को?
मैं ये कहूँगा कि आप सखावत रियाज़त, इस पर ज़ोर दें, क्योंकि देना जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। खुदा के कलाम में लिखा है कि लेने से बेहतर देने वाला है। तो आप इस चीज़ को रूटीन बना लें कि अगर आपके पास दस रुपये हैं तो आप कोशिश करें कि किसी को एक रुपया भी दे दें, उससे भी आपकी मदद, आप मदद कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि हज़ारों रुपये से आप मदद करें। और खुदा के कलाम में लिखा है इब्रानियों का ख़त उसका तेरहवां बाब उसकी सोलहवीं आयत में कि और भलाई करना ना भूलो, इसलिए कि खुदा को ऐसी कुर्बानियाँ पसंद हैं। तो हमें भलाई हमेशा करनी चाहिए।
जो भलाई करना जानता है और नहीं करता ये उसके लिए गुनाह है। तो सोचने के लिए बहुत सी बातें हैं। Robert Iqbal, आप प्रोग्राम के आखिर में देखने वालों को क्या कहेंगे?
जी, मैं जो आयत आपने अभी बोली है, हमारी ये मरकज़ी आयत है। हमने अपने पेज के ऊपर, अपने लेटर पैड के ऊपर भी ये लिखा है, याकूब चार बाब उसकी सत्रह आयत, बस जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए ये गुनाह है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम हमें मतलब भलाई करनी है। ये जो हम हम ये काम जो कर रहे हैं, खिदमत का काम जो कर रहे हैं, ये लोगों के भले के लिए कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि सब लोगों को अपना अपना हिस्सा डालना चाहिए, क्योंकि ये पाक कलाम कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, पाक कलाम कह रहा है। तो हमें उस पर अमल करना चाहिए और एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए, ना कि हम देखें कि जी ये मेरे से नाराज़ है या मेरे से ये मतलब मैं ऐसे ना खुश हूँ। नहीं, हमें ये सब चीज़ें भूल कर उनके साथ भलाई करनी है, क्योंकि हमने खुदा के कलाम को पूरा करना है।
बिल्कुल, आपका शुक्रिया कि आप आए और हमें वक्त दिया। हम शुक्रगुजार हैं Pastor Asif अज़ीज़ और Robert Iqbal, आपका भी शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम देखा Roshan Rahain, और जो कुछ सुना है, जो कुछ देखा है, इसे दूसरों तक भी पहुंचाना है। अपना बहुत सा ख्याल रखें। प्रोग्राम Roshan Rahain से Meena Pervez को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।
रोशन राहें।